हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस YouTube channel learning as में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे डिफरेंट टाइप्स के plc के बारे में। दोस्तों, अगर आपने हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आपको मालूम है, plc का पूरा नाम होता है Programmable Logic Controller. दोस्तों, plc एक तरह का इंडस्ट्रियल कंप्यूटर होता है जो उससे जुड़ी आउटपुट Devices को कंट्रोल करता है। किस आधार पर कंट्रोल करता है? plc के अंदर लिखे प्रोग्राम और plc से जुड़ी Input Devices के स्टेटस के आधार पर। अर्थात plc एक तरह का इंडस्ट्रियल कंप्यूटर होता है जो उससे जुड़ी Devices को उसके अंदर लिखे प्रोग्राम और उससे कनेक्टेड Input डिवाइस के स्टेटस के आधार पर कंट्रोल करता है। दोस्तों, plc को आ, उनके Input आउटपुट के आधार पर कैटेगराइज किया जा सकता है। जनरली plc चार प्रकार के होते हैं, जैसे कि micro PLC, small PLC, medium PLC और larg plc. अब दोस्तों, पहले बात करेंगे Micro PLC की। जैसा कि इसके नाम से ही मालूम पड़ रहा है कि Micro PLC के अंदर कनेक्ट होने वाले जो Input आउटपुट होते हैं उनकी संख्या बहुत ही लिमिटेड होती है। दोस्तों, किसी भी Micro PLC के अंदर हम maximum 32 Input output device connect कर सकते हैं। Micro PLC Size में बहुत ही कॉम्पैक्ट होते हैं, यानी कि बहुत छोटे होते हैं, और इन Micro PLC के अंदर जो कनेक्ट होने वाले आईओ होते हैं उनकी संख्या फिक्स होती है और उनको एक्सपेंड नहीं किया जा सकता, जबकि दूसरे plc में हम आईओ को एक्सपेंड कर सकते हैं। दोस्तों, Micro PLC के अंदर Processor, Power Supply और इसका जो आईओ है वो एक सिंगल यूनिट के अंदर बिल्ट होते हैं, यानी कि कॉम्पैक्ट यूनिट के अंदर होते हैं। दोस्तों, Micro PLC सिंपल लेवल का मशीन कंट्रोल लेवल प्रोवाइड कर सकते हैं, यानी कि इनके द्वारा हम बहुत ज़्यादा कॉम्प्लेक्स मशीनरी या बहुत ज़्यादा बहुत बड़ी मशीनरी को इनके द्वारा ऑपरेट करना थोड़ा मुश्किल होता है। जैसे कि हम अगर एग्जांपल की हम बात करें तो सीमेंस का एस सेवन टू हंड्रेड, ओमरॉन का C P M one A series का PLC ऑल और एलन ब्रैडली का माइक्रोलॉजिक्स हंड्रेड, ये सब एग्जाम्पल होते हैं हमारे Micro PLC के।
दोस्तों, अब हम बात करेंगे Small PLC की। Small PLC की जो आईओ हैंडलिंग कैपेसिटी है वो Micro PLC से थोड़ी ज़्यादा होती है। दोस्तों, Small PLC बत्तीस से लेकर 128 Input आउटपुट Devices को कंट्रोल कर सकता है। दोस्तों, अगर हम Small PLC की memory की बात करें तो इसकी memory अप टू दो किलोबाइट तक हो सकती है। दोस्तों, Small PLC में आ, हमको लिमिटेड रूप से Expandability, I/O Expandability मिल जाती है। इसके अंदर हम मैक्सिमम एक या दो I/O मॉड्यूल को एक्सपेंड कर सकते हैं, यानी कि हम इसके अंदर एक या दो Input आउटपुट मॉड्यूल और ऐड कर सकते हैं। Small PLC का डिज़ाइन बहुत ही कॉम्पैक्ट और रोबस्ट डिज़ाइन होता है। दोस्तों, Small PLC design में मॉड्यूलर होती हैं, अर्थात इसके अंदर हम additional input output module add कर सकते हैं। Small PLC के अंदर जो inbuilt फंक्शन होते हैं वो Micro PLC से ज़्यादा मिल जाते हैं हमको। दोस्तों, Small PLC सिंपल से लेकर एडवांस लेवल तक का मशीन कंट्रोल प्रोवाइड कर सकती है। अगर हम Small PLC के एग्जांपल्स की बात करें तो सीमेंस का लोगो या ओमरोन का C J one models small PLC के एग्जांपल्स हैं। दोस्तों, अब हम बात करेंगे medium PLC की। दोस्तों, medium PLC की आईओ कैपेबिलिटी की अगर हम बात करें तो medium PLC 128 से लेकर 2048 तक Input आउटपुट Devices को कंट्रोल कर सकता है। दोस्तों, medium PLC की memory 32 किलोबाइट तक हो सकती है, जिसको कि हम एक्सटर्नल memory के द्वारा और बढ़ा सकते हैं आपकी एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। दोस्तों, medium PLC की जो I/O Expandability है वो बहुत ही अच्छी होती है, यानी कि इसके अंदर हम दोस्तों medium PLC के अंदर हम एडिशनल कम्युनिकेशन मॉड्यूल्स एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग भी ऐड कर सकते हैं। medium PLC का जो डिज़ाइन है बहुत ही रोबस्ट और मॉड्यूलर डिज़ाइन है। दोस्तों, medium PLC काफ़ी पावरफुल PLC होता है और इसके द्वारा हम कॉम्प्लेक्स लेवल का मशीन कंट्रोल प्राप्त कर सकते हैं। इवन कि हम medium PLC के द्वारा किसी छोटे प्लांट को पूरी तरह से कंट्रोल करने के लिए medium PLC कैपेबल होता है।
अब हम बात करते हैं larg plc की। दोस्तों, larg plc की आईओ कैपेबिलिटी medium plc की तुलना में काफ़ी ज़्यादा होती है। दोस्तों, larg plc 2048 से लेकर 8921 इनपुट आउटपुट Devices को एक साथ कंट्रोल कर सकता है। दोस्तों, larg PLC PLC फैमिली का सबसे ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड मेंबर होता है। अगर हम कैपेबिलिटीज़ की बात करें तो larg PLC की कैपेबिलिटीज़ medium PLC से काफ़ी ज़्यादा होती है, क्योंकि इस larg PLC की मेमोरी बहुत ज़्यादा होती है और ये मल्टीपल प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस को सपोर्ट करता है तथा इसके अंदर हम वेरियस कम्युनिकेशन मॉड्यूल और मल्टीपल कम्युनिकेशन मॉड्यूल्स को ऐड कर सकते हैं। दोस्तों, larg PLC का यूज़ सुपरवाइजरी कंट्रोल और डाटा एक्विजिशन सिस्टम यानी कि स्कैडा के साथ किया जा सकता है। larg PLC का यूज़ हम दोस्तों वहाँ करते हैं जहाँ की बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस को कंट्रोल करना हो और आईओ कैपेसिटी, हैंडलिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा होती है। दोस्तों, larg PLC किसी बड़े प्लांट को कंट्रोल कर सकता है और इसके द्वारा हम किसी डिस्ट्रीब्यूटेड कंट्रोल सिस्टम को भी कंट्रोल कर सकते हैं। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का वीडियो। दोस्तों, ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। और हाँ, आ, आप किस तरह के वीडियो देखना पसंद करेंगे कमेंट कर सेक्शन में हमें ज़रूर बताएं। Thank you.